इस वीडियो में हम सीखेंगे Ordinal Numbers Ordinal Numbers आप भी मेरे साथ पढ़ें Ordinal Numbers O R D I N A L Ordinal N U M B E R S Numbers Ordinal Numbers Ordinal Numbers और Ordinal Numbers क्या होते हैं? जो कोई Position या Rank शो कर रहे हों जैसा के आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं First, Second, Third अब ये Position है या Rank है इन्हें हम Ordinal Numbers कहेंगे पहली तस्वीर की तरफ आईए सबसे पहले जो लड़का खड़ा हुआ है ये है First First यानि सबसे पहले इसे क्या कहेंगे? First वन लिखकर साथ में S T लगा देते हैं जिससे ये पता चलता है कि ये है First और फिर अब इसे देखिए ये दूसरा जो लड़का है ये हो गया Second Second यानि दूसरा और यहां पर आप देख सकते हैं कि ये Two है और साथ में N और D लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा Second First के लिए हमने क्या किया था? One के साथ S औ ट लगा दिया और Second के लिए Two के साथ N और D लगा दिया और अब यहां पर तीसरी तस्वीर की तरफ आईए ये है एक और लड़का जो के तीसरे नंबर पर है ये तीसरी पोजिशन पर है ये होगा Third Third पहले हम Three लिखेंगे और साथ में R और D लगा देंगे और ये बन जाएगा Third First, Second, Third आप भी मेरे साथ पढ़ें First, Second, Third यानि पहला, दूसरा और तीसरा और इदे हम क्या कहते हैं Ordinal Numbers Ordinal Numbers जो कोई Order शो कर रहे हों या कोई Position शो कर रहे हों जैसे कि ये First है फिर ये Second और ये Third चले हम हम इसे भी दोहराते हैं First के लिए क्या लगाते हैं पहले One लिखते हैं और फिर One के साथ S और T लगाते हैं तो ये हो जाएगा First फिर Second के लिए यानि दूसरे के लिए हम पहले Two लिखेंगे और Two के साथ हम N और D लगा देंगे और ये हो जाएगा Second और तीसरे के लिए हम लगा देंगे Three और उसके साथ R और D ये बन जाएगा Third First, Second, Third और ये कौन से Numbers हैं? ये हैं Ordinal Numbers और ये हैं Ordinal Numbers चलें अब आप बताएए ये कौन से Numbers हैं? ये हैं Ordinal Numbers बिलकुल ठीक चलें अब यहां पर आएए और अब मुझे Ordinal Numbers बताएए First, Second, Third बिलकुल ठीक First, Second, Third यानि पहला, दूसरा और तीसरा और Ordinal Numbers क्या बता रहे होते हैं? Ordinal Numbers कोई Position या Rank बताते हैं बिलकुल ठीक चलें अब हम फिर से दोहराते हैं First, Second, Third यानि पहला, दूसरा और तीसरा First, Second, Third और ये कौन से Numbers हैं? Ordinal Numbers अब यहां पर order हमें इनका पता चल रहा है कि ये First है, ये Second और फिर ये Third चलें अब इन तसावीर की तरफ आ जाएए यहां पर आप देख सकते हैं कि एक बच्ची है और इसके उपर आप ये Speech Bubble देख सकते हैं ये ये बताए जा रहा है कि ये बच्ची क्या बोल रही है? ये Bच्ची क्या कह रही है? ये कुछ सवाल पूछ रही है इस सवाल या निशान से हमें ये पता चलता है कि ये बची एक सवाल पूछ रही है और सवाल क्या है Who is first यानि पहले नमबर पे कौन है या first कौन है और फिर आप साथ में देख सकते हैं कि ये जो नमबर first पे बच्चा था या जो लड़का था वो कुछ बता रहा है यानि उसके उपर भी एक speech bubble है और वो क्या बता रहा है I am first और फिर आखिर में full stop यानि अब ये जुमला मुकमल हो गया है लड़की ने क्या सवाल पूछा था Who is first यानि first कौन है और फिर यहां पर भी आप देख सकते कि ये लड़का first पर ही है इसने यहां पर बताया आके इसे के मैं first हूँ यानि I am first बिल्कुल ठीक चले हम फिर से दोर आते हैं अब आपने भी मेरे साथ पढ़ना है ये है first first बिल्कुल ठीक और ये second second और ये third third बहुत खुब first second third यानि पहला दूसरा और तीसरा ये लड़का कौन से नंबर पर है first और फिर इसका बताईए second और ये third first second third और ये कौन से नंबर होते है ordinal numbers ordinal numbers जिसमें कोई order या rank बताया जा रहा होता है या position बताई जा रही होती है और इसमें आप देख भी सकते हैं first, second और third first के लिए हम साथ में one के st लगाते हैं second के लिए two लेकर साथ में nd लगा देते हैं और third के लिए हम लगा देए three लेकर आखिर में R और D first के हम spelling देखें जो के है FIRST तो जो first की spelling के आखरी दो लवस है वो हम यहां लिख देते है या जो दो letters है इसी तरह सेकंड के भी जो आखरी दो लेटर्स हैं उनको हमने यहां पर टू के साथ लिख दिया और थर्ड के साथ भी जो हमारे पर आखरी दो लेटर्स होते हैं वो हमने आर और डी वो लगा दिये इसके साथ तो इस तरह हमें मालूम हुआ कि ये first है, second है और ये third है और ये ordinal numbers है चलें अब इस तस्वीर की तरफ आ जाएए यहां पर एक लड़की है और इसके उपर आप speech bubble देख सकते हैं यानि ये लड़की क्या कह रही है इस लड़के को ये कह रही है यानि तुम दूसरी position पर हो या तुम second हो अब आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं कि यहां पर भी यही लड़का है जिसकी बात यहां पर हो रही है और ये कौन से number पर है second यानि तुम second हो और अब आप यहां पर देख सकते हैं कि जो यहां पर third पर जो बच्चा है या लड़का है वो यहां पर भी है और वो बता रहा है I am third I am third यानि मैं तीसरे number पर हूँ या मैं third हूँ चलें अब आप बताईए दूसरे number पर कौन है ये वाला बच्चा बिल्कुल ठीक ये है second second अब आपने मुझे ये बताना है कि first कौन सा है बिल्कुल ठीक ये है first यानि पहला वाला और अब बताईए third कौन सा है ये है third बिल्कुल ठीक बहुत खुँब first, second और third और ये कौन से numbers होते है ordinal numbers बहुत खुब, शबश अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में इन ordinal numbers को दोराने की कोशिश कीजिए इस सरह आप बहुत जल्दी ordinal numbers English में सीख जाएंगे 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 जाएंगे